नमस्कार, मैं हूं शिखा विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं Khabri Madhya Pradesh. तो चलिए चलते हैं आज की खबरों की ओर। मध्यप्रदेश के नए मुख्यमंत्री का हुआ ऐलान। पर्यवेक्षक मनोहर लाल खट्टर, डॉक्टर के लक्ष्मण और आशा लकड़ा प्रदेश ने विधायकों के साथ बैठक के बाद सीएम के रूप में मोहन यादव के नाम का ऐलान कर दिया है। बता दें कि मोहन यादव उज्जैन में दक्षिण से विधायक रह चुके हैं, साथ ही वे शिक्षा मंत्री के रूप में भी जाने जाते हैं। साथ ही यहाँ दो डिप्टी सीएम बनाए गए हैं, जिनका नाम राजेंद्र शुक्ला और जगदीश देवड़ा है। वहीं बतौर विधानसभा स्पीकर के रूप में नरेंद्र सिंह तोमर को चुना गया है। भोपाल में आलमी तबलीगी इज्तिमा का समापन, दुआए खास में जुटे 10 लाख से अधिक लोग। भोपाल की ईंटखेड़ी में दुआ के साथ चार दिनी इज्तिमा का समापन हो चुका है। वहीं मौलाना साद ने देश दुनिया में अमन और चैन की दुआ कराई। साथ ही दुआ के बाद जैसे ही लोगों ने इज्तिमा स्थल से बाहर आना शुरू किया तो जमातियों का सैलाब सा दिखा। बस स्टैंड सहित रेलवे स्टेशन तक जमाती ही जमाती नजर आ रहे थे। आयोजकों ने दावा किया है कि इस मजहबी समागम में 10 लाख से ज्यादा लोगों ने शिरकत की है। भोपाल इंदौर के लिए जनवरी में आएंगे मेट्रो कोच। भोपाल और इंदौर के लिए मेट्रो कोच जनवरी में आने वाले हैं, जिसके लिए मेट्रो कॉरपोरेशन ने तैयारियां जमकर शुरू कर दी हैं। वहीं तीन कोच की एक एक ट्रेन होंगी, जिसे ट्रैक पर दौड़ाया जाएगा। साथ में ट्रायल के लिए अगस्त सितंबर में एक एक ट्रेन आ चुकी है। टेम्परेचर में लगातार गिरावट, एमपी का हिल स्टेशन पचमढ़ी सबसे ठंडा। मध्य प्रदेश में रात में भी ठंडक का असर बढ़ने लगा है। रविवार सोमवार की रात पचमढ़ी, ग्वालियर और राजगढ़ की रात सबसे ठंडी रही। पचमढ़ी में 9.2 डिग्री, ग्वालियर में 9.8 डिग्री और राजगढ़ में पारा 8.4 डिग्री रहा। भोपाल में 12 डिग्री का पारा आ गया है। वहीं इंदौर की बात करें तो 14.6 डिग्री, उज्जैन में 13.2 डिग्री और जबलपुर में तापमान 12 डिग्री दर्ज किया गया। साथ ही उमरिया, नौगांव, दतिया भी ठंडे रहे। टेम्परेचर में लगातार गिरावट होने से कई शहरों में कोहरा छाया रहा। महाकाल मंदिर में स्थायी नौकरी दिलाने के नाम पर 4 लाख रुपए की ठगी। उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में सिक्योरिटी का काम दिलाने वाली महिला के साथ एक व्यक्ति ने मंदिर में स्थायी नौकरी दिलाने के नाम पर 4 लाख रुपए की धोखाधड़ी की। नीलगंगा पुलिस ने मामले में केस दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं बता दें कि पुलिस ने बताया कि विनीता गुप्ता पति ओम प्रकाश गुप्ता निवासी शास्त्री नगर महाकालेश्वर मंदिर में सिक्योरिटी का काम करती हैं। उसका परिचय यहीं पर पूर्व में सिक्योरिटी का काम करने वाले शुभम गुप्ता से हुआ। शुभम ने उन्हें बातों में उलझाया और महाकालेश्वर मंदिर में स्थायी नौकरी दिलाने का झांसा दिया और चार लाख रुपए ऐंठ लिए। अब पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर दो दिन की रिमांड पर लेकर पूछताछ शुरू कर दी है।
तो ये थी आज की खास खबरें। आगे जुड़े रहिए Khabri के साथ, क्योंकि Khabri की है हर खबर पर नज़र।